And welcome to the channel Jai Ho Study. क्या चल रहा है देखिए, हम लोग आज जनवरी माह के करंट अफेयर के अंतर्गत पार्ट टू भाग दो सब कुछ खत्म, मतलब जनवरी माह का करंट अफेयर ख़त्म करने वाले हैं। पार्ट वन हो चुका है, पार्ट टू हम आज कर रहे हैं। पार्ट वन जिसने नहीं देखा जाके देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है। दिसंबर हम ख़त्म कर चुके हैं, फरवरी हम ख़त्म कर चुके हैं। अब अगला वीडियो या तो मार्च का आएगा या फिर अक्टूबर का आएगा, ठीक है, या नवंबर का, सॉरी नवंबर का आएगा या फिर मार्च का आएगा। तो ये हम लोग ख़त्म कर लेते हैं आज। अंत तक देखिए वीडियो। सबसे बड़ी बात है कि मैं सिर्फ करंट अफेयर नहीं फॉलो कर रहा होता हूँ, मैं उससे संबंधित कुछ और चीज़ें तो उसको बता देता हूँ साथ में। तो ये करंट अफेयर तीस होंगे, लेकिन बातें आपको नई अगली तीस साठ बातें आपको पता लग जाएंगी नई एकदम, इसलिए पूरा करंट अफेयर देखा करिए, आपको फ़ायदा रहेगा। ठीक है, शुरुआत करते हैं। पहला ही क्वेश्चन देखिए, दमदार क्वेश्चन दे रहे हैं एकदम। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर में दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए की लागत से शहीद अशफाकुल्ला खान के नाम पर एक चिड़ियाघर का निर्माण करने का घोषणा किया है? तो यह है अशफाकुल्ला खान। कौन है ये अशफाकुल्ला खान? देखिए, ये चिड़ियाघर स्थापित करने की बात कहाँ पर हुई है? A option Lucknow, B Gorakhpur, C Kanpur, D Agra. Answer है बी ऑप्शन गोरखपुर में। कौन है ये अशफाकुल्ला खान? याद रखिए, देखिए जब काकोरी, जैसे इनका नाम आता है ना अशफाकुल्ला खान, तो आपको काकोरी कांड याद आ जाता होगा। तो ये लखनऊ सहारनपुर रेलवे लाइन पर काकोरी में ये जो ट्रेन थी, एट डाउन ट्रेन, इसको लूट लिया गया क्रांतिकारियों के द्वारा। तो अंग्रेज़ों ने कई लोगों को पकड़ा, उसमें से चार लोगों को फांसी की सज़ा सुनाई गई। कौन चार लोग थे? अशफाकुल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लहड़ी। ठीक है, तो इन चार लोगों को फांसी की सज़ा सुना दी गई। साथ में याद ये याद रखिए कि Hindustan Republican Association H R A की जिसकी स्थापना अक्टूबर 1924 में कानपुर में हुई थी, किसके द्वारा हुई थी? सचिंद्र नाथ सान्याल, जोगेश चंद्र चटर्जी और राम प्रसाद बिस्मिल, इन लोगों के द्वारा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई। इसी एच आर ए के दस लोगों ने इस एट डाउन ट्रेन को लूटा था, जिसमें से चार पकड़ लिए गए। कौन चार? शहीद अशफाकुल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल, रोशन सिंह और राजेंद्र लहड़ी। ठीक है, चलें आगे। तो इसका ऑप्शन है बी, आंसर है गोरखपुर। यही सब लिखा हुआ है, इसको देख लीजिएगा। अच्छा, डेट याद रखिए, काकोरी कांड कब हुआ था? 9 अगस्त 1925। ठीक, निम्नलिखित में किस ई कॉमर्स कंपनी द्वारा हाल ही में घोषणा की गई कि वह भारत में छोटे तथा मध्यम उद्योगों के डिजिटलीकरण के लिए एक बिलियन डॉलर का निवेश करेगी? A option Flipkart, B Walmart, C Amazon, D Alibaba. Answer है सी अमेजन। अमेजन ने घोषणा करी कि वह डिजिटलीकरण करने के लिए एक बिलियन डॉलर का निवेश करेगी। भारत सरकार द्वारा ईंधन संरक्षण के लिए जागरूकता फैलाने हेतु किस नाम से एक अभियान आरंभ किया गया? तो इसका ऑप्शन बताइए, ए सक्षम, बी बचाओ, सी अक्षय, डी विजय। आंसर है सक्षम, ए ऑप्शन सक्षम। ठीक है, सेना दिवस 2020 के अवसर पर पुरुष दस्ते के नेतृत्व करने वाली पहली महिला अधिकारी का क्या नाम है? जो मैंने प्लेलिस्ट में वीडियो डाले हुए हैं उसमें भी यह मैंने क्वेश्चन पूछा था, कई बच्चों ने कमेंट करके आंसर दिया था, तब मैंने वन लाइनर के फॉर्म में पढ़ाया था बोर्ड पर। अभी मैं ऑब्जेक्टिव करा रहा हूँ, तो इसका आंसर है A option captain Sanjana Chaudhary, B captain Kritika Gosai, C captain Maria Joseph, D captain Tanya Shergill. इसका आंसर है option D captain Tanya Shergill. ठीक है, निम्नलिखित में से किस शतरंज खिलाड़ी ने हाल ही में सर्वाधिक बाजियों में अजेय रहने का नया रिकॉर्ड बनाया? तो इसका आंसर क्या है? इनका आंसर है सी मैग्नस कार्लसन। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तपेदिक के निदान हेतु किस देश के स्वदेशी उपकरण ट्रूनाट को सार्वजनिक करने की स्वीकृति दी है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। ट्रूनाट यह जो स्वदेशी उपकरण है यह भारत देश का है, इसको सार्वजनिक करने की स्वीकृति दी है। तो किस देश का स्वदेशी उपकरण है? तो इसका आंसर हो गया भारत। तो इसका ऑप्शन क्या हो गया? सी। ट्रूनाट भारत टीबी परीक्षण के लिए एक नया आणविक परीक्षण है। यह एक घंटे में टीबी की जांच कर सकता है और साथ ही यह रिफाम्पिसिन से उपचार के प्रति प्रतिरोध की भी जांच कर सकता है। रिफाम्पिसिन क्या है? यह एक एंटीबायोटिक है जिसका उपयोग कई प्रकार के जीवाणु संक्रमणों जैसे तपेदिक का इलाज करने के लिए किया जाता है। इसका मतलब एक बात समझ में हमको आ गई कि तपेदिक जो कि टीबी है, टीबी यह बैक्टीरियल डिजीज़ है। तो कई लोग याद करते हैं टीबी बैक्टीरिया, टीबी बैक्टीरिया लगे रह-, घोटे रहते हैं, TB bacteria, TB bacteria, typhoid bacteria, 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 ऐसे नहीं याद करना है। देखो टी के साथ बी लगा हुआ है ना, टी के साथ बी, तो टाइफाइड मतलब टीबी किससे होती है? बी मतलब बैक्टीरिया, ठीक है, हुई तो लगा नहीं वायरस, टी के साथ बेबी वाला बी लगा है तो टीबी मतलब बैक्टीरिया, टाइफाइड मतलब बी बैक्टीरिया, तो टीबी बैक्टीरिया, टाइफाइड बैक्टीरिया, याद ही नहीं करना, रटना थोड़ी था, समझ लीजिए सीधा सीधा। साथ में याद रखिए इस उपकरण को, यह जो ट्रूनाट उपकरण है इसको गोवा की Mol bio diagnostics private limited company द्वारा विकसित किया गया है। हो सकता है आपसे यही पूछ लिया जाए ये जो भारत ने, भारत का स्वदेशी उपकरण है ट्रूनाट, इसको किस, अ, कंपनी ने बनाया है? तो आंसर है गोवा की कंपनी है मोल बायो डायग्नोस्टिक प्राइवेट लिमिटेड। ठीक है, चलिए आगे। भारत और बांग्लादेश ने बांग्लादेश के किस संस्थापक पर फिल्म बनाने हेतु सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए? इनका नाम क्या है? ये ऑप्शन शेख मुजीबुर रहमान। इनके जो संस्थापक हैं इनके ऊपर फिल्म बनाने हेतु बात चल रही है। आप बताइए इनके निर्देशक कौन होंगे? इस फिल्म का जो शेख मुजीबुर रहमान के लिए बनाई जाएगी, इसके निर्देशक कौन है? केंद्र सरकार द्वारा तैयार किए गए दुर्लभ रोग नीति मसौदे के अनुसार सरकार दुर्लभ बीमारियों के इलाज हेतु जरूरतमंद लोगों को कितने रुपए की सहायता राशि देगी? कितना रुपया दे रही है जो जरूरतमंद हैं दुर्लभ बीमारियों के लिए? तो इसका ऑप्शन है ए पाँच लाख, दस लाख, बारह लाख, पंद्रह लाख। सबसे अधिकतम वाला आंसर दिख रहा है। आंसर क्या हुआ? पंद्रह lakh, D option. Economist Intelligence Unit की रैंकिंग के अनुसार किस राज्य का शहर मलप्पुरम विश्व के सबसे तेजी से बढ़ते शहरी क्षेत्र में से एक है? ये तो मैं नहीं बताऊंगा, ये आप खुद सर्च करिए कि ये मलप्पुरम कहाँ का ये शहर है। ये खुद बताइए, मुझे कमेंट करके बताइए कि मलप्पुरम किस राज्य का शहर है। ठीक है, ईरान की एकमात्र महिला ओलंपिक पदक विजेता का क्या नाम है जिन्होंने हाल ही में देश छोड़ने की घोषणा की? इनका नाम है, बताइए, कीमिया अलीजादेह। कीमिया अलीजादेह ने बोला है कि मैं अपनी देह को ईरान से छोड़ के जा रही हूँ। ठीक है, तो अलीजादेह ने कहा है कि चली मैं। इन्होंने इंस्टाग्राम पे पोस्ट किया और ये घोषणा करी कि मैं ईरान को छोड़ दूंगी। इंपॉर्टेंट इसलिए कि ये एकमात्र महिला ओलंपिक पदक विजेता हैं, इसलिए इनके बारे में चर्चा में आ गया। तो याद रखिए, कीमिया अलीजादेह। हाल ही में कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदल के रखा गया है उनके नाम पर जिन्होंने जनसंघ की स्थापना करी थी। जनसंघ की स्थापना किसने करी थी? जो बाद में भाजपा बन गई, भारतीय जनता पार्टी। इनका नाम क्या है? पहुंच गए कुछ लोग आंसर तक पहुंच चुके होंगे। D option, Shyama Prasad Mukherjee port. ठीक, जनसंघ की स्थापना इन्होंने की है। यही लिखा है कि कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ट्रस्ट करने की घोषणा की गई। श्यामा प्रसाद प्रसाद मुखर्जी एक मुखर्जी एक प्रसिद्ध राजनेता, शिक्षाविद और बैरिस्टर थे। वे पंडित जवाहरलाल नेहरू की सरकार में उद्योग व आपूर्ति मंत्री थे। उन्नीस सौ इक्यावन में उन्होंने भारतीय संघ जनसंघ की स्थापना करी, जो बाद में बीजेपी बन गया। ठीक है, याद रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय जनसंघ बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में घोषित मिताली राज की बायोपिक शाबाश मिठू के निर्देशक कौन है? मिताली राज की बायोपिक बनाई गई है शाबाश मिठू, इसके निर्देशक कौन है? बताइए आंसर क्या है इसका। करण जौहर तो हो नहीं सकते, अब्बास मस्तान हो नहीं सकते, जोया अख्तर पता नहीं। एक ऑप्शन बचा ए राहुल ढोलकिया। ऑप्शन है ए राहुल ढोलकिया। निम्नलिखित में से किस दिन विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है? इस क्वेश्चन के आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को आप ध्यान रखिएगा। किस दिन मनाते हैं हम लोग? तो आंसर ए ऑप्शन आठ फरवरी, बी ऑप्शन दस जनवरी, सी ऑप्शन चौदह मार्च, डी ऑप्शन बीस सितंबर। तो इसका आंसर है बी दस जनवरी। याद रखिएगा, मनमोहन सिंह की सरकार में 2006 से 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाने की घोषणा की गई थी और पहला विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन 10 जनवरी 1976 को नागपुर में आयोजित किया गया था। ठीक है, याद रखिएगा, पहला कहाँ पर आयोजित किया गया है? नागपुर में। ईयर क्या है? 1976। इस चीज़ को याद रखिएगा। ठीक है, चलें आगे। अगला है, मार्च 2020 में आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय नौसेना कार्यक्रम मिलन की मेजबानी निम्नलिखित में कौन सा भारतीय शहर करेगा? तो करेगा मतलब करने वाला था, हो नहीं पाया। इसका ऑप्शन है डी विशाखापत्तनम। हो नहीं पाया ये क्योंकि कोरोना चल गया, इसलिए मिलन कार्यक्रम हो नहीं पाया। लेकिन क्वेश्चन तो बन ही सकता, हो सकता क्वेश्चन बन गया हो तब तक, तो ये पढ़ा हो उसमें पेपर में। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति पर आधारित पुस्तक कर्म योद्ध ग्रंथ, ये तो मैं कर्म योद्धा ग्रंथ पचास बार बोल चुका हूँ वीडियोस में, कर्म योद्धा ग्रंथ, कर्म योद्धा ग्रंथ का हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा उद्घाटन किया गया। किस व्यक्ति पर आधारित है यह कर्म योद्धा ग्रंथ? तो इनका नाम है हमारे प्रधानमंत्री जी, का नाम है? नाम है सी नरेंद्र मोदी।
विश्व भर में ऐसे अच्छा अभी हाल में क्या हुआ कि भारत के एक पड़ोसी देश ने अपने प्लास्टिक को बैन कर, सिंगल यूज प्लास्टिक को पूर्ण रूप से बैन कर दिया। सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब ये पानी की बोतल जो हम पी के एक बार में फेंक देते हैं, एक बार ही यूज होती हैं। इस सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने वाला बांग्लादेश मतलब पड़ोसी राज्य पड़ोसी देश बन गया। जब मैं राज्य बोलूँगा इसका मतलब मैं इंटरनेशनल रिलेशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। कुछ लोग कमेंट कर राज्य नहीं देश होता है। जब हम अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की बात करते हैं तो देश को राज्य के रूप में टर्म टर्म दिया जाता है ना। तो बांग्लादेश पड़ोसी देश है जिसने भारत की तरह ही सिंगल यूज़ प्लास्टिक को पूरी तरीके से बैन कर दिया। अब तक ऐसे पंद्रह देश हैं जिन्होंने सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर बैन लगाया है। कौन से पंद्रह देश हैं? तो ध्यान मतलब याद नहीं करना है। एंटीगुआ हो गया, चीन, कोलंबिया, रोमानिया, सेनेगल, रवांडा, दक्षिण Korea, Zimbabwe, Tunisia, Samoa, Bangladesh, Cameroon, Albania, Bharat और जॉर्जिया। तो बांग्लादेश का भी नाम है इसमें। तो हो सकता है आपसे पूछ ले, दो तीन नाम लिख दे, लिख दे, बताइए इनमें से किसने सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर पूरी तरह पर बैन नहीं लगाया, लिख देगा A option Bharat, B option Bangladesh, C option China, D option Pakistan. आप सोचोगे चीन ही होगा, यही मक्कार है, तो पाकिस्तान मारना, चीन नहीं मारना है तब, ठीक है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित किए जाने की घोषणा कर दी गई? घोषणा की गई है, वो लागू अभी नहीं हो पाएगी, कोरोना वायरस में बार बार बोल रहा हूँ। तो घोषणा की गई, तो यह राज्य कौन सा है? बिहार, मतलब भागलपुर, डी ऑप्शन भागलपुर। निम्नलिखित में किस दिन प्रत्येक वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है? महात्मा गांधी जी का आगमन 9 जनवरी 1915 को भारत में पूर्ण रूप से हो गया, मतलब उन्होंने अपने कदम वहाँ पे जमा दिए भारत में। उससे पूर्व वह 1901 में भारत आ चुके थे कलकत्ता अधिवेशन में। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि निम्नलिखित में से किस दिन मनाते हैं, तो 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी के भारत में आने के उपलक्ष्य में हर साल मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। साथ में ये भी याद रखिए कि महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दी थी चंपारण सत्याग्रह के उपरांत, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? ए रविंद्र, ए 9 जनवरी, ठीक। भारतीय मूल की किस लेखिका को हाल ही में यूके चिल्ड्रेन बुक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इनका नाम क्या है बताइए, मुझे कमेंट करिए कि भारतीय मूल की किस लेखिका को हाल ही में यूके चिल्ड्रेन बुक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। खुद से भी कुछ एक बार देख लीजिए, सर्च कर लीजिए इसको। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक ने किसान इनोवेशन कोष की स्थापना निम्न में से किस शहर में करने की घोषणा की? तो ये इसका आंसर है आईसीएआर, घोषणा करी गई है किसान इनोवेशन कोष की, इसका ऑप्शन है ए नई दिल्ली में, ठीक है। नवोन्मेष की इस घोषणा कहाँ पर की? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब हुई है? 15 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस। कभी कदार यह क्वेश्चन कृषि, कभी कदार यूपीपीसीएस कृषि एग्रीकल्चर में फोकस करता है, तो ये क्वेश्चन रख देता है कि बताइए आईसीएआर की स्थापना कब हुई, तो आंसर है उन्नीस सौ उनतीस में, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में विक्रम साराभाई बाल नवोन्मेष केंद्र की स्थापना की घोषणा करी है? तो इसका भी आंसर क्या है? इसका आंसर है वही जहाँ के मोदी जी हैं वहीं का ऑप्शन है, वहीं इनोवेशन को ज़्यादा ही बातें चलने लगती हैं। तो विक्रम साराभाई बाल चाइल्ड चिल्ड मतलब छोटे बच्चों का नवोन्मेष केंद्र की स्थापना की घोषणा की गई है, सी ऑप्शन गुजरात। पाँचवें एशिया प्रशांत ड्रोसोफिला अनुसंधान सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया, किया जा रहा है? तो आंसर है नई दिल्ली। हाल ही में किस राज्य ने अपने भूमि रिकॉर्ड को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के वेब पोर्टल से एकीकृत करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? ऑप्शन बिहार, उत्तर प्रदेश, पंजाब, महाराष्ट्र। आंसर है महाराष्ट्र वेब पोर्टल से एकीकृत करने वाला देश का पहला राज्य बन चुका है, जिसने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को वेब पोर्टल के थ्रू एकीकृत कर लिया उनके भूमि रिकॉर्डों को। देश में टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार के किस मिशन के दूसरे चरण की शुरुआत करी गई, ये भी मैं बता चुका हूँ। इसका आंसर है इंद्रधनुष 2.0। ठीक है, ऑप्शन कौन सा हो गया देखो, बी। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की जाएगी? किस राज्य में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की जाएगी? गुजरात, महाराष्ट्र, झारखंड, कर्नाटक। आंसर है कर्नाटक, डी। निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने इंग्लैंड में हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब जीता? हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब जीतने वाले व्यक्ति का नाम है P Mangesh Chandran. Golden Globe Awards 2020 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया? क्वेश्चन आने की संभावना बहुत ज़्यादा। 2020 का गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स दिया गया है 1917 को। मूवी का नाम है 1917, डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी एक ओवर में छह छक्के मारने वाला विश्व का सातवां बल्लेबाज बन गया? पहली बात तो ये हो सकता है आपको दो स्टेटमेंट तोड़ के दे दें, लिख दें इनका नाम कि ये जो व्यक्ति हैं ये विश्व के सातवें बल्लेबाज बन गए, उन्होंने एक ओवर में छह छक्के मारे। या हो सकता है भारत का लिख दे कि भारत के युवराज सिंह पहले बल्लेबाज थे जिन्होंने एक ओवर में छह छक्के मारे, ऐसे कुछ भी पूछ सकता है। या भारत का कोई भी बल्लेबाज नहीं था जो जिसने एक ओवर में छह छक्के लगातार मारे हैं। तो इनका नाम है Leo Carter, A option Leo Carter. आप मुझे ये बताइए कि Leo Carter is from which country, मतलब किस देश से खेलते हैं ये लियो कार्टर। केंद्र सरकार द्वारा कितने मीडिया संस्थानों के लिए पहले, पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान की घोषणा की गई? तो इसका आंसर है, बताइए फिर हम बताते हैं, तीस, थर्टी लोगों को। अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाते हैं हम लोग? 21 जून।
निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा महिलाओं की सुरक्षा के लिए दामिनी हेल्पलाइन लॉन्च की गई? दामिनी हेल्पलाइन लॉन्च की गई, जहां पर हम रहते हैं उत्तम प्रदेश, मतलब जो हमारा प्रदेश है, रहते नहीं हैं, उत्तर प्रदेश, तो ऑप्शन हो गया Uttar Pradesh, D option. Helpline number याद कर लीजिए, कभी कभार पीसीएस वाले कुछ ज़्यादा ही जोश में पेपर बनाते हैं तो हेल्पलाइन नंबर भी पूछ लेते हैं, तो याद कर लीजिए eight one one four two five time seven, ठीक है। आगे चलें, विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए किस वैज्ञानिक को वर्ष 2020 के इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? वैज्ञानिक मतलब इनोवेशन के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार, ये इंदिरा गांधी पीस प्राइज के बारे में नहीं पूछ रहा है, नहीं अपने जोश में कुछ और सोच लो। वैज्ञानिक को दिया गया है, मतलब इनोवेशन के फील्ड में इंदिरा गांधी पुरस्कार दिया गया, तो उसका नाम है R Ramanujam. B option, computer के ये इंजीनियर हैं, मतलब टीचर हैं, तो इनका ऑप्शन हो गया बी आर रामानुजम, ठीक। निम्नलिखित में से किस दिन सावित्री बाई फुले भारत की पहली महिला शिक्षिका की एक सौ नवासवीं जयंती मनाई गई? आने की संभावना इस क्वेश्चन की बहुत ज़्यादा, इसलिए महिला शिक्षिका है पहली, तो इसका ऑप्शन हो गया, आप लोग बताइए क्या ऑप्शन है, फिर मैं बताता हूँ। इसका ऑप्शन बताइए, एक दो तीन चार जनवरी कौन सा ऑप्शन होगा? तो इसका आंसर है तीन जनवरी, ठीक है, 2020। अच्छा, क्वेश्चन खत्म हो गए। तो ये अब जनवरी के सारे हम लोगों ने करंट अफेयर कंप्लीट कर लिए हैं, कुछ भी छूटा नहीं है। इन केस अगर कुछ छूटेगा तो मैं कंप्लीट, मतलब मैं पेपर से लगभग दो या तीन दिन पहले जनवरी का कैप्सूल फिर से दूंगा, फरवरी का कैप्सूल दूंगा जो मुझे लगेगा अति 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 महत्वपूर्ण है उनको भी दूंगा, मार्च का भी दूंगा, अक्टूबर दिसंबर, इस तरीके से फिर करूंगा। तो जो अगर यहाँ पर छूट गए होंगे तो उनको मैं साथ में ले लूँगा, ठीक है। तो पूरा सुनिए, वीडियो को पूरा सुनिए। टू एक्स की स्पीड यूट्यूब पर एक स्पीड, मतलब एक होता है तरीका जिसमें आप स्पीड को टू एक्स करिए और लगातार सुनते चले जाइए, ठीक। तो चैनल को सब, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। एक स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आता था, सर मुझे रिट समझ में नहीं, रिट रिट जो नहीं होते हैं आज्ञा पत्र, वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है रिट क्या होते हैं। मैंने फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकारों के भाग दो में या फिर भाग एक में प्लेलिस्ट में जाइए पॉलिटी के, वहाँ पर पढ़िए, रिट आपका डाउट जीवन भर के लिए दूर हो जाएगा। बाकी आपकी मर्जी है। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत।